श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है, इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत प्रभावित करती है, और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है, तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं, इस दिन चंद्रमा आपकी कुणली में, अश्टम भाव में गोचर करेंगे, ये दिन आपके आपके लिए कई मामलों में अच्छा सावित होगा, और इस दिन आपके लिए कई मामलों में सतर्क्ता भी बरतनी पड़ेगी, इस दिन को आपको अचानक से धनप्राप्ती हो सकती है, आपका रुका हुआ पैसा इस दिन आपको मिल सकता है, उन पैसों की जिनकी आप कई द पढ़ाई से जुड़ी कोई नई शुरुवात करना चाहते है तो दिन आपके लिए अनुकुल रहेगा इस समय में स्वास्ति का ख्याल आपको जरूर रखना है बिमारिया आपको घेर सकती है वात रोग रक्त विकार आधी में कष्ट मिलने की संभावना रहेगी इस समय में आपके शरीर में एनरजी की कमी भी रह सकती है अश्टम भाव में चंद्रमा की स्थिती पारिवारी कलकलेश बढ़ा रही है आपको इस दिन क्रोथ पर नियंतर रखना जरूरी होगा तोल मोलकर बोलिएगा नहीं तो आपकी किसी से इस दिन लड़ाई हो सकती है घर परिव हो तो ऐसे समय में व्यर्थ की यात्राई नहीं करनी चाहिए और अगर यात्राई करनी ही है तो जरूरत की सारी चीजे साथ लेकर जाए इस समय में विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा विद्यार्थियों के लिए उपाय करना इस समय में जरूरी है क्यू इस दिन धैर्य रखोगे तो आपके लिए समय शुब रहेगा नहीं तो आप इस समय में कोई गलती कोई लापरवाही कर सकते हैं। इस समय में अगर कोई कागजी का रवाया करनी हैं तो वहाँ पर भी आपको सतर्क्ता बरतनी जरूरी होगी। कोई भी काम बिना देखे बिना परखे ना करें। साथ ही इस दिन आप हरे रंकाय उपयोग भी करते हो तो आपके लिए अच्छा ही रहेगा। दोस्तो अगर इस दिन आप घर से किसी काम के लिए निकलते हो तो चार हरी इलाइची अपने जेब में ले लिजे। इस से आपको फाइदा होगा अगर आप इस दिन हरी मुंकी दाल, इलाइची या हरे कपड़े का दान करते हो तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा नकारत्मक उर्जा समाप्त हो सकती है। इस से आपका दिन शुब रहेगा, कामों में सफलता मिलेगी और मन शान्त रहेगा। इस दिन मंदिर में भगवान का दर्शन करने जरूर जाए और मंदिर के मुख्य गुलक में एक रुपए का सिकाज जरूर डाले। दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मार्गदरशन के तोर पर लिया ज देखे। स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो ची जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जू जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिलकुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट ड जैसे घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घ गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट ह और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े खास बात है। हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है। जी हाँ वो अशुब माना जाता है। घर में मकडी का जाला होना अशुब हैं इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं। क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद